हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों, जैसे आज आपने थंबनेल देख लिया होगा कि इसमें आपको एक तो एक पैसे के इंफॉर्मेशन मिलने वाली है और एक फाइव रुपीज़ का है जो स्केर्स कैटेगरी में coin है, मगर वो रेयर कैटेगरी में आ चुका है। तो दोस्तों, बस आपको ढूंढना पड़ेगा कि ये कौन कौन से दो coin मैं बताने वाला हूँ। जो ये वन पैसे का coin है, ये आप लोगों के पास काफ़ी तादाद में पड़े होंगे। बस इसमें आपको कुछ मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। बारीक बारीक चीज़ें हैं दोस्तों, थोड़ी वो स्टडी करना आप लोग समझ जाएंगे कि मैंने आपको एक नई इंफॉर्मेशन दी है इस पर। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बात और बताना चाहूँगा। जो ये आप नीचे वीडियो देख रहे हैं, पचास पैसे के coin के ऊपर बनी थी, तो आप में से कई लोगों के पास ये नहीं पहुँची है, तो आपने नहीं देखी है तो इस वीडियो को भी आप वॉच कर लीजिए, क्योंकि प्रूफ के साथ इसमें मैंने वैल्यू बताई है आपको। तो ज़्यादा टाइम लिए बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें आपको एक एक करके दो coin की मैं जानकारी देने वाला हूँ। तो पहला coin देखिए कौन सा है। तो पहला coin है दोस्तों एक पैसे का। दोस्तों, इसके मेटल की बात करें तो एल्युमिनियम है। वेट की बात करें तो zero point seven five gram का coin है ये। पूरा एक ग्राम का भी coin नहीं है दोस्तों, काफ़ी हल्का coin है ये एल्युमिनियम में। साइज़ इसका सत्रह एम एम है और थिकनेस इसकी one point seven two M M है। बॉम्बे, कैलकाटा और हैदरा की दो, हैदराबाद की दो मिनट है इसमें, स्टार मिंट और एक आपको दिखेगी। सरल शब्दों में बताऊं तो दोस्तों, जैसे बॉम्बे मिंट का, बॉम्बे मिंट का आपको चिन्ह है तो उसके बीच में एक डॉट लगा दीजिए, वो है इसका मिंट मार्क। ये मैं आपको शो कर रहा हूँ, ये आइकन आप देख लीजिए, मिंट मार्क इसका ये है। दोस्तों, ऐसे जो भी एक पैसे के coin आए थे 1965 से 1972 तक प्रकाश में आए हैं, ठीक है। तो दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में ये coin छपे गए थे, करोड़ों की तादाद में हर सन में, ठीक है। थोड़ा सा आप देखना, डिटेल इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ, स्किप ना करना, फिर आप समझ नहीं पाओगे कि कौन से एक पैसे की coin की वैल्यू मैंने आपको बताई है। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी छोटी रहेगी, तो वीडियो बिल्कुल स्किप ना करना। अब दोस्तों देखिए आप, ये एक पैसे का coin है आपके सामने 1969 का, ठीक है। देवनागरी में इसमें 50 पैसा लिखा है, बीच में वन रुपीज़ और इंग्लिश में आपको 50 पैसा लिखा हुआ दिख रहा होगा, ठीक है। 1969 के नीचे कोई मिंट मार्क नहीं है, तो ये कैलकाटा मिंट का coin है दोस्तों, ठीक है। दोनों इसी मिंट के दिखाने वाला हूँ और इसी सन के। तो ये दूसरा coin भी आप देख लीजिए, ये दोस्तों दूसरा coin है, सेम लिखा हुआ है देवनागरी में, हिंदी में 50 पैसा और इंग्लिश में one rupees nineteen sixty nine Calcutta mint. दोनों coin सेम है। अब दोनों को एक साथ रख के आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, अब देखिए दोस्तों, फ्रंट में कोई फ़र्क नहीं है दोनों में। अब बैक में आप देखिए, बैक में दोनों के लोयन आप देख रहे होंगे, लोयन में फ़र्क है, एरो के माध्यम से देखिए। इस साइड पे आप लोयन को देखेंगे तो आपको फ़र्क दिखेगा, ठीक है। अब दोस्तों इसमें खास है लोयन वेराइटी coin है। तो दोस्तों 1969 में भी एक पैसे में लोयन वेराइटी आती है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा महंगा coin है एक पैसे के हिसाब से। अगर आपके पास इस कंडीशन में ये एक पैसे का मिल जाता है तो आपको चार सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच में एक पैसे के वैल्यू मिल सकती है, लोयन वेराइटी आपके पास है तो, ठीक है। अब इन दोनों में से रेयर कौन सा है, कौन सा लोयन आपको कलेक्ट करना है, तो एरो के माध्यम से देखिए ये वाला coin आपको कलेक्ट करना है, ठीक है। आपको अपने coin चेक करने हैं, अगर उसमें आपको ये coin मैच हो जाता है तो आपको चार सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच में इसके पैसे मिल सकते हैं, अगर ये यूएनसी कंडीशन में है तो। दोस्तों अगर आपके पास ये लोयन मैच हो जाता है जो मैं बता रहा हूँ, ठीक से देखना, दस बार चेक करने के बाद आप ओके होते हो, वीडियो मैच कर लेते हो, तब आप मुझे व्हाट्सएप पे देना, मैं आपसे ख़रीद लूँगा, ठीक है। कंडीशन यूएनसी होनी चाहिए, बस शर्त यही है, क्योंकि जो भी मैं कलेक्शन करता हूँ अपना पर्सनल, वो मैं दोस्तों फ्यूचर में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, वो पैसे मैं उससे बेनिफिट फ्यूचर में मिलेगा मुझे, तो मैं यूएनसी में कलेक्ट कर रहा हूँ ज़्यादातर, क्योंकि यूएनसी में ही अच्छी वैल्यू मिलती है। तो इससे आप भी सीखिए, आप भी यूएनसी में ही अपने कलेक्शन में ऐड कीजिए coin. अब सेकंड coin की बात करते हैं, देखिए कौन सा coin है।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
तो ये coin देख रहे हैं दोस्तों आप फाइव रुपीज़ का, महात्मा बसवेश्वर जी के coin है ये, स्मारक coin में आते हैं दोस्तों ये फाइव रुपीज़ के। तो दोस्तों इसमें स्टील में भी आए थे और कॉपर निकल में भी आए थे। तो कॉपर निकल की पहले आप सुन लीजिए दोस्तों, इसका मेटल कॉपर निकल है, वेट इसका होगा नौ ग्राम, साइज इसका होगा तेईस एम एम, थिकनेस इसकी होगी दोस्तों तीन एम एम, काफ़ी मोटा coin है ये, और शेप इसकी राउंड होगी। जो कॉपर निकल में आए थे 2006 में इशू है, मुंबई मिंट से स्केर्स कैटेगरी में है। आज की डेट में यूएनसी में आपके पास वो coin है तो आपको इससे इसके मिल सकते हैं सत्तर रुपये से एक सौ बीस रुपये के बीच में, ठीक है दोस्तों। यूएनसी कंडीशन में है तो आपको एक सौ बीस रुपये भी मिल सकते हैं इस coin के, सिंगल coin के, जो मुंबई मिंट में इशू है।
अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
ये देखिए दोस्तों, ये एक कलेक्टर सेल कर रहे थे coin, फ्रंट में आप देख रहे होगे यूएनसी में है दोस्तों, शेयर का मूव आपको सब कुछ दिख रहा होगा एकदम क्लियर, कहीं से भी घिसा हुआ coin नहीं है। अशोक स्तंभ है, उसके नीचे आपको सत्य में जयते भी एकदम क्लियर लिखा हुआ दिख रहा है, नीचे फाइव रुपीज़ लिखा है, साइड में देवनागरी में लिखा है और इस, इस साइड में दोस्तों इंग्लिश में लिखा है, ठीक है, भारत India. तो दोनों तरफ आपने देख लिया। अब इसकी बैक साइड देख लीजिए।
महात्मा बसवेश्वर जी की coin है ये। तो दोस्तों आपको इसमें एक दिख रहा होगा एरो के माध्यम से एम मिंट मार्क, ठीक है दोस्तों। ये एम मिंट मार्क मुंबई का होता है, मगर इसमें प्रोफ और यूएनसी coin जारी होते हैं। तो दोस्तों कुछ थे जो coin जनरल सर्कुलेशन में भी आए थे, तो आप में से कई लोगों के पास ये वाले पड़े हुए हैं। आपने जो मेरे को पहले भेजे थे तब मैंने आपको बोल दिया था उस टाइम कि अभी इसको आने दो अच्छे रेट पे, तब मैं आपसे ख़रीद लूँगा। अब दोस्तों आप लोगों के पास ये coin है या आप सेल कर चुके हैं एग्जीबिशन में तो कोई बात नहीं, अगर आपके पास हैं आप बेचना चाहते हो तो दोस्तों मैं आपसे ख़रीद लूँगा, ठीक है। रेयर कैटेगरी में आ चुका है ये coin, काफ़ी ज़्यादा रेयर कैटेगरी में आ गया। नीचे आप देखिए मिंट मार्क एम ही होना चाहिए, एम देखिए आप अल्फ़ाबेट बना हुआ है एम, ठीक है। मुंबई का जो डॉट है वो मिंट मार्क है, मतलब डायमंड मिंट मार्क, वो आप चेक कर लेना। वो आप coin मुझे ना भेजना, वो रेयर कैटेगरी का नहीं है। जो रेयर कैटेगरी का है वो एम मिंट मार्क का है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। सेम यही coin है, तो आप मुझे बेच के मुझसे पैसे ले सकते हो। व्हाट्सअप पे दोस्तों इमेज शेयर कर देना, आप कॉल मत करना, मैसेज भी मत करना, एक इमेज शेयर करके बस वेट कर लेना आप दो चार दिन, बिल्कुल उस मैसेज को रीड करूँगा मैं, देख के आपको बता दूंगा, ठीक है। कई लोग दोस्तों मैसेज कर रहे हैं और कॉल भी कर रहे हैं, तो वो ना कीजिए, क्योंकि पहले कई लोगों को ब्लॉक कर दिया है दोस्तों, चार पाँच सौ लोग ब्लॉक हो चुके हैं। अगर आप उनमें से एक हो जो ब्लॉक है तो प्लीज़ ऐसी गलती मत करना दोबारा, और आपको हम अनब्लॉक कर देंगे। लास्ट के चार डिजिट आप कमेंट के अंदर लिख देना, आपके फ़ोन के पीछे के लास्ट के चार डिजिट दोस्तों, ठीक है। सिर्फ चार या पाँच डिजिट लिखना, हम मैं उसको सर्च करवाऊँगा। हमारी कंपनी की तरफ से जो ब्लॉक किए गए हैं यूज़र व्हाट्सएप पे, उनको अनब्लॉक किया जाएगा। बस प्लीज़ आप दोबारा से कॉल और मैसेज ज़्यादा मत करना। आप मेंबरशिप लेते हैं तो बिल्कुल आपका रिप्लाई किया जाएगा, ठीक है। नहीं भी लेते हैं दोस्तों मेंबरशिप, एक आधा coin भेज दोगे, उसकी मैं वैल्यू बता दूंगा टाइम निकाल के, ठीक है ना। तो वेट कीजिए, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगा, मगर टाइम लगता है दोस्तों, टाइम थोड़ा धैर्य रखिए। लाखों लोग होते हैं मैसेज करते हैं, नहीं दे पाता, कईयों के छः छः महीने तक रिप्लाई नहीं हो पाते दोस्तों, इतने सारे मैसेज आते हैं, नहीं दे सकता एक अकेला बंदा रिप्लाई। इसीलिए वीडियो बनाने का मतलब माध्यम से यही है कि सब तक बात पहुंच जाए।
अच्छा।
अब आपको अनब्लॉक होना है तो आप लास्ट के पाँच डिजिट लिख देना, मैं आपको अनब्लॉक करवा दूंगा, ठीक है। कमेंट में लिख देना, कंपनी देख लेगी, अपने आप आपको अनब्लॉक कर देगी। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर देना। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में दोस्तों। Okay bye, take care.